हाय गाइस, स्वागत है आपका Anju streaching idea चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है। आज हम पुरानी बेडशीट का यूज करेंगे और यहाँ पर हम बेबी के लिए इस तरीके का देखिए ये गद्दा बनाएंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, आपके कमेंट्स का मैं हर एक कमेंट्स को देखती हूँ और उसको रिप्लाई करती हूँ और कोशिश करती हूँ कि आपकी पसंद की वीडियो बनाई जाए। इसको बनाना बहुत ही आसान है और इसको बनाने के लिए हमने पुरानी बेडशीट का यूज किया है। आप चाहो तो कोई कपड़ा भी ले सकते हो। इसमें कुछ इस तरीके की प्रिंट है, ऑल ओवर प्रिंट एक जैसी है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, आप भी कमेंट कीजिए आपको किस तरीके की वीडियो देखनी है, फिर मैं उसके ऊपर कोशिश करती हूँ पूरी पूरी कि मैं वैसी ही वीडियो लेकर आऊँ। तो देखिए, मैंने कपड़ा कट करके ले लिया है। हमें ये दो लेयर कट करनी है। आप चाहो तो दोनों लेयर को एक साथ में ले सकते हो, आप चाहो तो दोनों को अलग अलग कट कर सकते हो। इसकी चौड़ाई है अठारह इंच की और इसकी लंबाई है अट्ठाईस इंच की। तो देखिए, मैंने दोनों पीस एक साथ लिए हैं। तो ये हमारा आठ बार फोल्ड है यहाँ पर, मतलब एक पीस को हमने फोर फोल्ड कर लिया है यहाँ पर कट करके। तो मैंने दोनों पीस एक साथ में रखे हैं, आप चाहो तो अलग अलग भी कट कर सकते हो। देखिए, इधर की साइड से ओपन है ये। हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके कॉर्नर से हमें कटिंग करना है। यहाँ से लगभग कॉर्नर इसकी पाँच इंच के आसपास हमें कटिंग करके लेनी है। जब आप दोनों पीस एक साथ कट करते हो तो आप इसको पिनअप कर लेना ताकि आपका कपड़ा जो है इधर उधर ना खिसके। अब हम इसको फैला लेना है। जो सबसे आसान तरीका है, कोई भी बना ले, वो वाला तरीका मैं लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हमें एक इंच कपड़ा छोड़ते हुए किनौर के ऊपर यहाँ पे मार्किंग करनी है पूरे राउंड में। फिर हमें एक इंच छोड़ते हुए एक मार्किंग और करनी है पूरे राउंड में। तो हमें ये दो मार्किंग करनी है एक एक इंच की दूरी पर कॉर्नर से पूरे में करने। अब देखिए, ये आठ इंच पे मार्किंग की है, जो हमने दो बार मार्किंग की है उससे नाप लेकर मैंने ये आठ इंच पे पूरे में हमें ये मार्किंग करनी है राउंड में। इस तरीके से एक मार्किंग हमने एक इंच पे की, दूसरी हमने फिर एक इंच पे की, तो हमारा दो इंच कपड़ा बच गया है। उस दो इंच को छोड़ते हुए फिर मैंने आठ इंच पे ये मार्किंग की है। पूरे राउंड में इस मार्किंग को कर लेंगे। तो देखिए, कुछ इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। अब देखिए, हमें क्या करना है, यहाँ से छः इंच के लगभग हमें ओपन रखना है। हमें सिलाई लगानी है अब जहाँ जहाँ हमने मार्किंग की है, लेकिन यहाँ से हमें छः इंच के लगभग हमें देखिए ओपन रखने हैं हमें तीनों सिलाइयों के ऊपर। हमें इसके ऊपर तीन सिलाई लगानी है। यहाँ से शुरू करेंगे इस सिलाई को और ऐसे लेकर आएंगे और यहाँ छः इंच छोड़ते हुए ओपन रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इसी तरीके से सेकंड वाली सिलाई को लगाएंगे, छः इंच छोड़ देंगे। फिर तीसरी सिलाई यहाँ से शुरू करेंगे और फिर से छः इंच छोड़ देंगे। तो मैं मशीन के ऊपर भी आपको एक बार सिलाई लगा के समझा देती हूँ ताकि आपको आसानी रहे। तो देखिए, एक सिलाई मैंने लगा दी है। अब यहाँ पर देखिए, हमें सेकंड सिलाई लगानी है। तो आपको जो छः इंच ओपन रखना है उसको आप पहले से मार्किंग कर लेना ताकि आपको आसानी रहे।
अब देखिए ये जो किनौर की सिलाई है दोनों मैंने ये लगा दी है और आठ इंच की दूरी के ऊपर जो सिलाई लगानी थी वो भी मैंने लगा दी है। देखिए यहाँ से छः इंच के लगभग हम मैंने तीनों सिलाई में ओपन रखा है। इस चीज़ का ध्यान रखना, मैं बार बार बता रही हूँ आपको। ढाई इंच के लगभग चौड़ी एक ये लंबी पट्टी कट करके ले ली है मैंने रेड कलर में। आप चाहो तो सेम कलर की भी ले सकते हो, लेकिन मैंने रेड कलर की ली है क्योंकि ये बाद में इससे डिज़ाइन बनकर आएगा तो अलग से नज़र आएगा तो अच्छी लगेगी। इसको देखिए इस प्रकार से इसके ऊपर रखेंगे और पूरे राउंड में हमें इसको सील लेना है। बिल्कुल आसानी से सिल जाएगा, कोई आपको क्रॉस में पट्टी कट करके नहीं लेनी है। ये मैंने स्ट्रेट पट्टी कट करके ली है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। तो देखिए यहाँ से हमें छः इंच ओपन है तो उसको ओपन ही रखेंगे। ये पट्टी ऐसे मैंने कट करके ले ली है। अब इसको ऐसे पलटेंगे यहाँ से और इसको यहाँ से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इसके किनौर के ऊपर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए राउंड में भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आ रही है इसमें, स्ट्रेट पट्टी है तो भी अच्छे से फिनिशिंग आ रही है। ये देखिए इसको पूरे में इस तरीके से मैंने सील लिया है। आप भी इसी तरीके से इसको फोल्ड करके सील लेना। ये पट्टी देखिए इतनी है और ये देखिए यहाँ से ओपन है। अब हमको कॉटन लेनी है। ये देखिए मैंने कॉटन ली है। हम बेबी के लिए बेडशीट बना रहे हैं तो कॉटन तो हमें लेनी ही पड़ेगी, इसमें हम कतरन नहीं भर सकते। तो देखिए जो छः इंच से हमने ओपन रखा है उसमें से हम देखिए इस तरीके से जो अंदर वाला पार्ट है सबसे पहले हमें उसको कवर करना है, मतलब उसको भरना है कॉटन से। और हाथ से अच्छे से जमाते हुए फैलाते हुए जितनी आपको मोटाई चाहिए उतनी आप मोटाई ले लेना इसकी। मैंने इसकी जो मोटाई रखी है वो लगभग चार इंच की होगी। और इस तरीके से मैंने अंदर वाले पार्ट को पूरा भर दिया है कॉटन से। और ये जो कॉटन है ये मार्केट में इजीली आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको अंदर से पूरा अच्छे से भर लिया है। देखिए अब हमको क्या करना है, एक सुई धागा लेना है और जो धागा है वो मोटा धागा है। और यहाँ से देखिए जूम करके मैं दिखा रही हूँ, यहाँ से ऐसे डालेंगे और ऊपर की साइड सुई को निकालेंगे वापस से और यहाँ पर टाइट खींचते हुए धागे को फिर इसको यहाँ पर हम लॉक कर देंगे। सेम तरीके से एक और लगाएंगे, एक और लगा के मैं आपको दिखा देती हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगी कि हमें ये सिलाई कहाँ कहाँ पर लगानी है। तो देखिए ऊपर से सुई को डालेंगे, धागा लॉक कर रखा है, फिर वापस से सुई को ऊपर निकालेंगे और फिर टाइट खींचेंगे ऐसे और फिर यहाँ पर लॉक कर देंगे। बिल्कुल आसान सा तरीका है। अब देखिए हमें इसके अंदर यहाँ पर देखिए आठ जगह इसके अंदर हमने ये जो है लॉक किया है इसको। अब यहाँ पर हमें सिलाई लगाना है जो छः इंच का ओपन पार्ट था। यहाँ से देखिए इजीली मशीन के ऊपर आपका काम हो जाएगा।
अब देखिए, जो आठ इंच की दूरी पर हमने एक जो सिलाई लगाई थी तो हम उस वाले पार्ट को अब भरेंगे। तो आराम से आपका काम हो जाएगा ये वाला भी। देखिए, हाथ से सबसे पहले आपको यहाँ तक लेकर जानी है कॉटन को। और इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा टाइट ठूस के भी नहीं भरनी है रुई, और नहीं आपको ज़्यादा सॉफ्ट रखनी है ठीक ठाक भरनी है। ये देखिए पूरी भर दी है। अब हम इसको यहाँ से देखिए मशीन से फिर से लॉक कर देंगे, सिलाई लगा देंगे छः इंच जो ओपन था उसके ऊपर। अब देखिए हमको क्या करना है, एक तनी लेनी है लंबी, पूरी राउंड में आ जाए इसमें आराम से, इतनी बड़ी मैंने सील ली है एक तनी और इसको मैंने पिन कर लिया है। देखिए पिन के अंदर डाल लिया है इस तनी को। और देखिए जो एक इंच की दूरी के ऊपर हमने सिलाई लगाई थी, तो लास्ट जो किनोर में जो सिलाई है लास्ट वाली, मतलब जो ये कन्नी हमने फोल्ड कर रखी है रेड कलर की, इसके पास पास में हमके हमें इसको इस तनी को डाल लेना है। अब देखिए ये जो पट्टी ओपन है इसको हमें कुछ इस तरीके से लगाना है। यहाँ से पहले इसको हम इसको अटैच कर लेंगे इसके साथ में, और अब इसको हम पलट लेंगे और पलट कर इसको फोल्ड करेंगे अंदर की साइड, और फोल्ड करके इसके ऊपर भी हम किनोर की सिलाई लगा लेंगे। आसानी से हो जाएगा ये काम आपको। आप चाहो तो पीछे से गद्दा उठाने के लिए किसी की हेल्प ले सकते हो या फिर कोई टेबल लगा सकते हो ताकि गद्दा नीचे ना लटके मशीन से। तो ये देखिए काम हो गया है हमारा फाइनल। अब इसको इतना खींचेंगे, बहुत ज़्यादा भी नहीं खींचना है टाइट और लूज भी नहीं छोड़ना है। देखिए इस तरीके से खींचेंगे और यहाँ पर हम इसको लॉक कर देंगे। और लॉक करने के बाद जो ये एक्स्ट्रा जो तनी दिख रही है देखिए अंदर ऐसे आ जाएगी, इसके अंदर आराम से जगह है इसके अंदर इतनी। तो इस तरीके से देखिए ये हमारी बेबी के लिए हमारे ये देखिए कितना प्यारा सा गद्दा बन जाता है। पुरानी बेडशीट से मैंने इसको बनाया है और बनाने का तरीका जो सबसे आसान है वो मैंने आपके साथ शेयर किया है ताकि आप आसानी से कोई भी इसको घर पे बना सकता है। देखिए ये इसका फाइनल लुक आपके सामने। तो फ्रेंड्स बताइएगा ज़रूर आज का ये आइडिया आपको कैसा लगा है। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। देखिए कितना सॉफ्ट ये गद्दा बनकर तैयार होता है, ये देखिए, क्योंकि हमने इसके अंदर कॉटन डाली है। फ्रेंड्स देखिए जो हमने कन्नी बनाई थी उसकी देखिए कुछ इस तरीके से ये यहाँ पर देखिए डिज़ाइन बनकर आ जाती है और इससे इसका लुक जो है और भी ज़्यादा अच्छा लगता है, आप खुद देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।